आप देखना स्टार्ट कर चुके हो Earn With SS Tube. मैं हूं स्वाति। जैसा कि हम लोगों को पता है कि बजट सेशन 2022 से 23 में अनाउंसमेंट कर दिया गया था कि क्रिप्टो पे टैक्स और TDS एप्लीकेबल होंगे। फर्स्ट ऑफ अप्रैल से टैक्स ऑलरेडी एप्लीकेबल हो चुका है। वो कैसे देना है, क्या करना है, बहुत सारे वीडियो में बना रखी हूँ, आप चाहो तो चैनल पे चेकआउट कर सकते हो। बट फर्स्ट ऑफ जुलाई से जो TDS एप्लीकेबल होने वाली है उसमें काफ़ी सारे बदलाव आए हैं जो कि आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। कैसे कैलकुलेशन होगा वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। तो चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लिए चैनल को, ताकि जो भी अपडेट आए टैक्स, TDS और क्रिप्टो रिलेटेड वो आपको इंस्टेंट अपडेट मिलता रहे। और इस मार्केट में भी आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो no doubt future trading best option है। तो फ्यूचर ट्रेडिंग के लिए आपको फ्यूचर ट्रेडिंग सिग्नल चाहिए अच्छा वाला, जो कि मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाता है, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। इसके लिए आपको एक रुपया भी नहीं देना है। तो आप चाहो तो एक बार विजिट कर सकते हैं, अच्छा लगता है तो आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। सो गाइस, यहाँ पर हम लोग बात कर लेते हैं कि TDS आपको कब, कैसे और कहाँ पे देना है। तो सबसे पहले ये TDS एप्लीकेबल हो चुका है वन परसेंट, जो कि इफेक्ट में फर्स्ट ऑफ जुलाई 2022 से आ जाएगा। और ये TDS जो है income tax department of India के द्वारा लिया जाएगा। और TDS आपको रिटर्न बैक चाहिए तो उसके लिए आपको आईटीआर फाइल करने पड़ेंगे। और आप चाहते हो कि आपके सर्विस में मीन्स क्रिप्टो को बाय सेल करते हो किसी भी एक्सचेंज पे तो आपको प्रॉब्लम ना हो, तो उसके लिए ऑन और बिफोर फर्स्ट ऑफ जुलाई आप केवाईसी, एडवांस केवाईसी भी सारा कंप्लीट कर लीजिए। अब बात करते हैं कि इसमें जो है कैसे वन परसेंट TDS एप्लीकेबल होगा और क्या यहाँ पे बदलाव आया है। तो यहाँ पर फोर मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं। सबसे पहला है INR to crypto means F to C fiat to crypto. अगर इसमें आपका बाय ऑर्डर जाता है तो TDS नहीं लगेगा। यही यहाँ पे बदलाव है। जैसे कि आपको पता था कि बाय करो कि सेल करो वन परसेंट TDS लगना ही है, लेकिन आप आईएनआर से किसी क्रिप्टो को बाय करते हो तो यहाँ पे TDS आपको नहीं देना है। सेकेंड पॉइंट है कि अगर क्रिप्टो से आईएनआर में आप सेल ऑर्डर लगाते हो तो वन परसेंट लगेंगे टोटल वैल्यू पे। मीन्स ऐसा नहीं कि जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है उस पर लगेगा या जो प्रॉफिट आप बुक किए, जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है, जितना प्रॉफिट हुआ है, सारे को टोटल वैल्यू पर आपको वन परसेंट TDS देना पड़ेगा। बात करते हैं crypto to crypto buy order का, तो वहां भी one percent, crypto to crypto sell order का तो वहां पर भी वन परसेंट TDS आपको लगने हैं। ओवरऑल समरी की हम लोग इस पॉइंट की बात करें तो आप अगर आईएनआर से क्रिप्टो को बाय करते हो तो वहां पर TDS नहीं देने पड़ेंगे। रिमेनिंग कुछ भी आप करते हो तो वहां पर वन परसेंट TDS देने पड़ेंगे। आइए एक एग्जाम्पल से यहाँ पे हम लोग समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सेल ऑर्डर के आईएनआर में मीन्स फिएट में। तो अगर एक बीटीसी आप 40 लाख का सेल ऑर्डर में लगाते हो तो आपका ऑर्डर वैल्यू 40 लाख होता है। हर एक्सचेंज का कुछ न कुछ ट्रांजैक्शन फी होता है, तो कॉइन डीसीएक्स का ट्रांजैक्शन फी पॉइंट टू परसेंट है। तो इस अकॉर्डिंग टोटल वैल्यू का पॉइंट टू परसेंट जो है आठ हजार रुपया ट्रांजैक्शन फी हो जाएगा। और टोटल वैल्यू 40 लाख जो है उसमें वन परसेंट TDS अगर रिड्यूस होता है तो वो चालीस हजार होता है। मीन्स कि आपको मिलेंगे कितने, what you get में तो आपको जो 40 लाख में 8000 ट्रांजैक्शन फ़ी 40,000 TDS को रिड्यूस कर दिया जाएगा और आपको जो है 39 लाख 52,000 मिल जाएंगे। ये तो था आपका आईएनआर में जब आप सेल ऑर्डर लगाते हो, क्योंकि बाय ऑर्डर में तो देना ही नहीं। अब इस दोनों पॉइंट का एग्जाम्पल में बात करते हैं कि अगर क्रिप्टो क्रिप्टो बाय करते हो, सेल करते हो तो आपको कितने पे आउट यहाँ पे करना पड़ेगा। तो दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पर है सी टू सी में अगर आप बाय करते हो तो भी, सेल करते हो तो भी, बोथ में आपको वन परसेंट TDS यहाँ पर अप्लीकेबल है। एग्जाम्पल में बात करें तो आप जैसे कि बाय ऑर्डर लगाते हो, सपोज करो पॉइंट फाइव बी टी सी और उसका प्राइस होता है ट्वेंटी थाउजेंड यू एस डी टी, तो आपका यहाँ पर ऑर्डर वैल्यू होता है ट्वेंटी थाउजेंड यू एस डी टी और ट्रांजैक्शन फीस में पॉइंट टू परसेंट कटेंगे, तो इस तरीके से फोर्टी यू एस डी टी होगा। और टोटल वैल्यू जो आपका ट्वेंटी थाउजेंड है उस पर वन परसेंट TDS लगेगा, तो उसके अकॉर्डिंग TDS जो आपका टू हंड्रेड यूएसडीटी हो जाता है। तो आपको यहाँ पर पे कितना पड़ेगा, क्योंकि बाय ऑर्डर लगा रहे हो तो टोटल जो है आपके अकाउंट से twenty thousand plus forty plus two hundred means total twenty thousand two hundred forty USDT लग जाएंगे। तो आपको यहाँ पे क्लियर हो गया कि आप आईएनआर से अगर क्रिप्टो को बाय करते हो तो आपको TDS नहीं देने हैं, लेकिन अगर क्रिप्टो से आईएनआर में सेल करते हो तो आपको इस तरीके से पे आउट करने पड़ेंगे। एंड क्रिप्टो से क्रिप्टो बाय करो या सेल करोगे तो इस तरीके से कैलकुलेशन होगा। तो I hope so कि चीज़ें आपको क्लियर हो पाई होगी। तो ये चीज़ें जो है कॉइन डीसीएस की तरफ से मुझे मेल आया था, सो मैं सोची कि आप लोग को बता देना चाहिए। तो आगे और भी इंडियन एक्सचेंज से जो जो भी रूल आएंगे वो आपके साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन टाइम पे अपडेट पाने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए और सबसे पहले आप उसका इंजॉयमेंट और अपडेट ले सको। एंड फ्यूचर ट्रेडिंग से प्रॉफिट बुक करने के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है और सारे लोग के लिए यहाँ पे welcome है। I hope कि चीज़ें क्लियर हो पाई होगी। तो वीडियो को लाइक करके कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में next episode. Thank you guys for watching this video.